Hey guys, welcome back to my YouTube channel Monika style में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की hair style बनाने के लिए देखिए सबसे पहले मैंने बालों को कोम करा है और आगे के दोनों साइड के बालों को इस तरह से मैंने पार्टीशन कर दिया है, यानी कि दोनों साइड से मैंने थोड़े थोड़े से हेयर्स निकाल के छोड़ दिए हैं। उसके बाद पीछे बालों को अच्छे से कोम कर लिया है। कोम कर लेने के बाद अब देखिए ऊपर के इस तरह से हाफ हेयर को ले लेना है, जो पीछे का हेयर है उसमें से हाफ हेयर को लेना है। तो कुछ इस तरह से करके मैंने थंब की हेल्प से इस तरह से बालों को टू पार्ट में डिवाइड कर दिया है। तो और जो नीचे का हेयर है उसको मैं साइड में कर लूँगी, आगे की साइड कर लिया है जिससे कि करने में प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद जो ऊपर हेयर लिया है सिंपली इसको छोड़ देंगे और ऊपर की साइड से जो क्राउन एरिया होता है वहाँ से बालों का छोटा छोटा सा सेशन इस तरह से करके लेंगे, आगे की साइड कर लेंगे और बालों में हम यहाँ पे बैक कॉम्बिंग करते जाएंगे और बालों को आगे की साइड छोड़ते जाएंगे जिससे कि पीछे के साइड बाल मिले ना। तो इस तरह से जितना भी हेयर हमने लिया था आगे की साइड हाफ बालों में, तो पूरे बालों को इस तरह से हम बैक कॉम्बिंग कर लेंगे। बैक कॉम्बिंग करने के बाद पीछे करके हल्के हाथों से हम कोम करके बालों को एकदम मैनेज कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए मैंने कर लिया है और जो नीचे का हेयर छोड़ रखा था उसको भी एकदम साथ में करके और अच्छे से कोम कर लेंगे। और ऊपर जहाँ बैक कॉम्बिंग की है उसको इस तरह से करके थोड़ा सा पुल आउट करेंगे बाहर की साइड, जिससे कि यहाँ पे थोड़ा सा जो फूला फूला सा एरिया लगता है उस तरह से लगे। फिर नीचे के बालों में मैंने यहाँ पे बैंड लगा दिया है और इस तरह से बालों को ऊपर की साइड कर दिया है। तो देखिए कितना यहाँ पे लूजपन आ गया है और कितना अच्छा लग रहा है यहाँ का लुक देखने में। उसके बाद देखिए नीचे पोनी बनाने के बाद थोड़ी दूरी छोड़ते हुए मैंने यहाँ पे एक रबर बैंड और लगा दिया है। तो पतला वाला रबर बैंड का मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। थोड़ा सा पास लग गया है तो इसको मैंने खींच के थोड़ा सा नीचे कर दिया है। अब जो बीच में गैप बना है उसको इस तरह से फैला लेंगे कुछ इस तरह से करके। और फैलाने के बाद ये जो एक्स्ट्रा हेयर है रबर बैंड के नीचे वाला, तो उसको यहाँ पे हम फोल्ड कर लेंगे इस तरह से करके। और जो ये गैप वाला हिस्सा बना हुआ है इसके अंदर पूरे बालों को हम इंसर्ट कर लेंगे। तो इस तरह से इंसर्ट करने के बाद ऊपर की साइड से मैं यहाँ पे बॉबी पिन लगा रही हूँ, जिससे कि ये हमारा बन अच्छी तरह से टाइट हो जाए। तो बॉबी पिन आप अपने अकॉर्डिंग लगाओ कि जितने में आपका बन अच्छी तरह से टाइट हो जाए। साइड से देखिए थोड़ा सा हेयर निकला हुआ है तो इसको इसी के अंदर हम फिक्स कर देंगे फिंगर की हेल्प से। और साइड से भी मैंने यहाँ पे बॉबी पिन लगा दी है, जिससे कि ये अंदर हेयर जो करे हैं वो बार बार बाहर की साइड ना आए। और इस तरह से देखिए मैंने इस साइड से भी एक लगा दी है, जिससे इसका लुक भी अच्छा सा बना रहे और बार बार लूज ना पड़े। तो इस तरह से देखिए हमारा बन बन गया है एकदम लो बन। और जो आपको थोड़ा सा साइड से हेयर दिख रहा है वो अभी ठीक हो जाएगा, उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद देखिए ये साइड का हेयर था, मैंने कोम कर लिया है। कोम करके एकदम इसको इस तरह से पीछे लेकर के आएंगे और इस तरह से देखिए बन के ऊपर से इस तरह से निकालेंगे पीछे की साइड से, और जहाँ पे भी इसका एंड है वहाँ पे मैंने बॉबी पिन लगा करके बालों को टाइट कर दिया है। सेम इसी तरह से हम दूसरे साइड का भी कर लेंगे, अच्छे से कोम करके लाएंगे और यहाँ पीछे लाके इसको क्रॉस कर देंगे कुछ इस तरह से करके, आप देख सकते हो। और इसको भी हम इस तरह से राउंड कर लेंगे और जितना भी एक्स्ट्रा हेयर बचा हुआ है इसको हम फोल्ड करके जो बन के अंदर गैप है हमारा, तो उसी के अंदर हम इन बालों को इंसर्ट कर देंगे। और करने के बाद यहाँ पे आप बॉबी पिन भी लगा सकते हो और यहाँ पे आप यू पिन भी लगा सकते हो। तो इस तरह से मैंने अंदर की साइड इसको इंसर्ट कर दिया है, आप देख सकते हो। और ऊपर से मैंने यहाँ पे एक यू पिन लगा दी है। तो इस तरह से देखिए मेरा जो बन है बन के रेडी हो गया है। थोड़ा सा मैंने हेयर्स को फेस पे निकाल दिया है दोनों साइड से, तो आप इसका लुक देख सकते हो, कुछ इस तरह से इसका लुक दिखाई दे रहा है। कितना सिंपल और इजी और क्विक बन hair style है जो कि आप सिंपली बना सकते हो, क्योंकि Self Hairstyle है। मोस्टली मैं Self Hairstyle ही आपके लिए लेकर के आती हूँ जो इजी से भी ज़्यादा इजी हो। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, hair style अच्छी लगी होगी, और अगर लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलेंगे आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट hair style के साथ। तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.